श्री नारायनियम् एकपंचाशत्तमादशकम् अगासुरवधम् कदाच्चन ब्रजशेशु भिसमंभवान् पनाशनि विहित्तमति प्रगेतराम् समा ब्रुत्तो बहुतरवत्समंडलै सते मन्नैर निरगमधीश जेमनै विनिर्यतस्तवच्चरनाम् बुदत्वयात् उधंचितम् त्रिभूवनपावनम् रजह महर्शय पुलत्क दरैकले वरेर् उदोखिरे द्रुतब्बवधीक्षनोचवाः प्रचारयत्यवेरल शाद्वलेतले पश्चुन्विबोभवत्तिसमंकुमारकै अगासुरोण्यरोणदघायवर्तने बयानकसपदिशयानकाक्रुतिहें प्रसारित्त प्रतीत्त मुकस्यकानने मुकोदरं विहरणकोथुकागता हुमारकाकै मपिविदूरगेत्वयें प्रमादत प्रविषति पन्न गोदरं वतत्त नोपशूप कुल्ले सवाचके विदनिदंत्वमप्पि विवेशित प्रभो सुहरुज्यनं विशरण माशुरक्षितं गल्लो दरेवि पूलित्त वर्ष्मनात्वया महोरगेलुटत्ती निरुद्धमारुतें दृतंबवान्विदलित कंटमंडलो इमोच्ययन्पशूपश्युन्विनिर्ययो शन्नम् दिवित्वदूपगमार्तमास्तितं महासुरप्रभवमहो महो महा विनेर्गते त्वयीत्तू विल्लीनमंजसा विनेर्गते त्वयीत्तू निलीनमंजसा नपस्तलेनन्रुत्तुरत्तू जगुस्सुराह सबिस्मये कमल्ल भवाधि भिसुरैर अनुद्रुतस्तदनुगत कोमारकै तिने पुनस्तरुन दशामुपेयुशे स्वक्कैर भवानतनुत्त भोजनुत्सवं विशानिकाम अपिमूरलीम नितंबके निवेशयनक बलधर करांबोजे प्रहासयनक लवचनै कुमारकान वो बोजितत्त्रिदशग नैर्मुदानुताह सुककाषणनंत्विहत्तव गोपमंडले मकाषणनात्प्रिय मिवदेवमंडले इतिस्तुतस्त्रिधशवरैर्जकत्पते मरुत्पूरी निल्लय गत्तत्प्रप्पाधिमाम। एक्यगा सुरवदवर्णनं एकपंचाशत्तमदशकं समाप्तं। झाल झाल